हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्लास प्लस का जो टेस्ट है नया, तो उसका एवेल्युएशन कैसे होगा, कैसे एवेल्युएट उसको करेंगे। तो उसके एवेल्युएशन के लिए आपको मैं कुछ आईडी पासवर्ड्स दूंगा। उन आईडी पासवर्ड के माध्यम से आप web dot class plus app dot com पे आप लॉगिन करेंगे और जैसे ही लॉगिन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। आपको यहाँ पे स्टोर में जाना है, ठीक है। आप जैसे ही स्टोर में जाएंगे तो कई सारे ऑप्शंस आपके पास में आएंगे। हो सकता है कि मैं आपको जो दूसरा आईडी दूँ उसमें थोड़ा सा डिफरेंट हो, लेकिन स्टोर में आप जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर एक कोर्स है MPPSC mains paper three answer writing course. इस कोर्स में आपको जाना है और जैसे ही आप कोर्स ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको कंटेंट मिलेगा। तो आप कंटेंट में जाएंगे। आप कंटेंट में जाने के बाद अभी जो हमारा टेस्ट आज हमने जो दिया है यूनिट वन टेस्ट वन फिजिक्स वाला टेस्ट, तो वो टेस्ट आपको ऊपर टॉप पे दिख जाएगा। ओके, उसके अलावा बाकी नोट्स वगैरह हैं। तो आपको टेस्ट में जाना है, इसमें स्टेट्स में जाना है, स्टेट्स या मतलब स्टैटिस्टिक के अंदर जाना है। तो अभी तक दो टेस्ट सबमिट हुए हैं, एक मैंने खुद ने ऐसी नॉर्मल कुछ अपलोड कर दिया था, दूसरा जो है मेघा चतुर्वेदी स्टूडेंट का है। तो इसको एवेल्यूशन के एवेल्यूएट करने के लिए जब आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक नया विंडो यहाँ पे खुलेगा। तो इस स्टूडेंट ने कुछ अपने आंसर सबमिट किए हैं, है ना। पहले तो इसने प्रॉपरली उसको स्कैन भी नहीं किया है थोड़ा, तो स्टूडेंट को आप ये सबसे पहले बताएं कि उसको प्रॉपरली स्कैन करें, ठीक है। अब इसने सर्कुलर मोशन का एक क्वेश्चन लिखा है which is I think question number three, ठीक है। तो ये लिखा है, आप यहाँ से उसको जूम भी कर सकते हैं, जूम पे क्लिक करें तो ये पर्टिकुलर आंसर जो है वो आपका जूम हो गया, ठीक है। तो जूम होने के बाद भी आप उसको रीड कर सकते हैं, नॉर्मली भी आप रीड कर सकते हैं। वो बोल रहा है movement of body following circular path is called the आपका सर्कुलर सेक्शन या सर्कुलर मोशन उसको कहा जाता है, ठीक है। अब ये आपने देख लिया। अब आपको अगर कुछ कमेंट करना है तो ड्रॉ और राइट से जाके आप कुछ कमेंट कर सकते हैं, या कुछ भी आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं। You can also change the colour of it. तो आप उनको जाके एवेल्युएट कर सकते हैं या बता सकते हैं कि आपको क्या क्या चीज़ें उसके अंदर मेंशन करनी है। आपको कोई टेक्स्ट अगर लिखना है, रिमार्क लिखना है, तो यहीं पर आप अपना जो रिमार्क है उस रिमार्क लिख देंगे कि ठीक है कि अब उसने काफ़ी वैसे थर्ड क्वेश्चन है ये, तो सर्कुलर मोशन है, तो आपको जो भी रिमार्क लिखना है कि प्लीज़ राइट इन शॉर्ट या जो भी आपको रिमार्क देना है वो रिमार्क आप यहाँ पर आपको लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद you can move down, तो अगले क्वेश्चन को आप चेक कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हर पेज के ऊपर आपको जो क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस दिए हुए हैं। आप जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो जस्ट वेट, ठीक है, जैसे ही नेक्स्ट करेंगे अगला क्वेश्चन आ गया है, केपलर्स लॉ ऑफ ग्रेविटी और ये सब क्वेश्चन उसने दिए हैं। तो बच्चों का स्पेशली बोलें कि ऊपर पेज नंबर जरूर लिखें ताकि वो खुद भी कंफ्यूज ना हो उसके अंदर। तो इन आंसर्स को चेक करना है, इनके जो नंबर्स हैं आप यहाँ पे चाहें तो रिमार्क के अंदर उनके नंबर लिख सकते हैं कि हाँ ठीक है क्वेश्चन दो नंबर इसमें दिया, या एक पर्टिकुलर क्वेश्चन है उसमें अभी तीन नंबर यहाँ पे दिया है। तो इन सभी नंबर्स को आपको टोटल करना है। फॉर एग्जांपल कि मेघा चतुर्वेदी को जितने भी टेस्ट हैं उसमें टोटल आपका 150 में से एग्जांपल के लिए उसको 40 मार्क्स मिला है, 40 मार्क्स मिला है। तो एक मिनट, तो जो भी 40 मार्क्स उसको मिला है तो उन मार्क्स को आप यहाँ पर मेंशन कर दें कि she got 40 marks, okay, और उसको update, save and update marks कर दें। अभी करूँगा तो सेव हो जाएगा, मैं नहीं कर रहा उसको। तो पूरा चेक करने के बाद आप उसको सबमिट कर सकते हैं ना। स्टूडेंट को थोड़ा सा बोलें कि आंसर्स को जो कॉपी है उसको प्रॉपरली स्कैन करें, ठीक है। उसका दूसरी चीज़ कि कई सारे मैंने पुराने आंसर्स भी आप लोगों के देखे हैं, तो उसमें आप जो तीन मार्क्स के क्वेश्चन है उसमें अच्छे खासे मार्क्स देते हैं। अब इसने क्या किया है कि जो पहला क्वेश्चन है उसको आखिरी में लिखा है, ऐसा नहीं करना, पहला क्वेश्चन फर्स्ट आएगा और जो सीरियल है उसी सीरियल में आंसर लिखना है। तो यहाँ पर आप उसको मेंशन कर सकते हैं कि आप सीरियल में मेंशन करें। उसके बाद यहाँ जो इसने लिखा है आंसर, तो ये टेन जो वर्ड हैं उसको क्रॉस कर रहा है टेन वर्ड को, तो यहाँ पर आपको मेंशन करना है कि आपको टेन वर्ड के अंदर ही उस आंसर को लिखना है। अगर वो ऊपर जाता है तो आपको उसको मार्क्स काटना है, है ना। और किसी भी तीन नंबर के क्वेश्चन में दो से ऊपर मार्क्स नहीं देना है, न ही आपको पाँच नंबर के क्वेश्चन में तीन से ज़्यादा मार्क्स देना है, और ग्यारह नंबर में मैक्सिमम सेवन मार्क्स, उससे ज़्यादा नंबर आपको देना ही नहीं है, कितना भी अच्छा लिखा हो। आप जितने ज़्यादा नंबर देंगे उतना ज़्यादा वो स्टूडेंट जो है वो उसको लगेगा कि उसके अंदर परफेक्शन आ गया। तो हमेशा नंबर उनके कम रखें ताकि उनको ऐसा ना लगे कि वो परफेक्ट यहाँ पर आपको हो गए। तो इस प्रकार से आप एवेल्युएट कर सकते हैं, सबमिट कर दें मार्क्स, और यही पीडीएफ बच्चे को मिल जाएगी और वो उसको डाउनलोड करके उसको देख सकता है, है ना, या अपने मार्क्स देख सकता है, पीडीएफ उसको डाउनलोड कर सकता है। और जैसे ही आप एवेल्युएट कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा कि ठीक है एवेल्यूशन हो गया है और मतलब एवेल्यूशन इज डन, आप वहाँ पर आपको लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसको एवेल्युएट कर सकते हैं। मैं अभी आज ही आपको सब कुछ कंटेंट वगैरह प्रोवाइड कर दूंगा, आईडी वगैरह। तो इस तरीके से आप आंसर्स चेक कर सकते हैं। बाकी चीज़ें मैं आपको ग्रुप के अंदर बता दूंगा। Thank you.